दोस्तों, हमारी बॉडी में दो प्रकार के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एक LDL और दूसरा HDL। LDL cholesterol को हम सामान्य भाषा में bad cholesterol कहते हैं, जो आपकी आर्टरीज यानी खून की नलियों में जमता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल The Healthy Being में। मैं Dr Vivek आज आपको एक home made natural herbal secret बता रहा हूँ, जिससे आप अपने कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को नेचुरली कम कर सकते हैं। और इसका प्लस पॉइंट ये है कि ये हर्बल सीक्रेट आपके हार्ट को भी मजबूत रखेगा। दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड हार्ट डिजीज होने का एक बहुत बड़ा कारण होते हैं। दोस्तों, हमारी बॉडी में दो प्रकार के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एक LDL और दूसरा HDL। LDL cholesterol को हम सामान्य भाषा में bad cholesterol कहते हैं, जो आपकी आर्टरीज यानी खून की नलियों में जमता है और वहाँ plaque फॉर्मेशन करके ब्लॉकेज करता है, जिसे Atherosclerosis कहते हैं। वहीं LDL cholesterol को good cholesterol कहते हैं। LDL आपकी आर्टरीज में कोलेस्ट्रॉल को एब्जॉर्ब करता है और फिर उसे लीवर तक भेजता है और फिर बॉडी उसे लीवर की हेल्प से शरीर से बाहर निकालती है। जब आपके शरीर में बहुत ज़्यादा LDL cholesterol बढ़ जाता है तो ये ट्राइग्लिसराइड के साथ मिलकर ये आपकी खून की नलियों में जम जाता है, जिसे plaque कहते हैं। एक तरह से ये खून की नलियों यानी आर्टरीज को नैरो कर देता है। इसी की वजह से हार्ट अटैक आने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि आपके हार्ट को भी लगातार खून की ज़रूरत होती है और आर्टरीज के बहने वाला खून का रास्ता जब ब्लॉक हो जाता है तो इस कारण हार्ट को ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती है और इसी को हार्ट अटैक कहते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि पूरी वीडियो आपके लिए ही बनाई गई है। कोई भी अधूरी जानकारी आपको फ़ायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान भी पहुंचा सकती है। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो हमें सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी हेल्थ वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में जो होम रेमेडी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड कम करने की, वो है अर्जुन की छाल और दालचीनी का काढ़ा। जी हाँ दोस्तों, पहले बात करते हैं कि कैसे अर्जुन की छाल आपके हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों, आयुर्वेद में अर्जुन को हृदय के लिए बेस्ट मेडिसिन बताया गया है। अर्जुन आपके हार्ट के लिए कार्डियो प्रोटेक्टिव की तरह काम करता है। अर्जुन आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को तो कम करता ही है और आपकी ब्लड वेसल्स या खून की नलियों को रिलैक्स करता है, जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर भी कम होता है। अर्जुन ये सब करने के साथ ही आपके हार्ट की मसल्स को मजबूती देता है, यानी आपका हार्ट बेटर एफिशिएंसी के साथ ब्लड को पंप करता है। दोस्तों, आप जानते हैं दालचीनी के बारे में। दोस्तों, रिसर्च में प्रूव हो चुका है कि दालचीनी का पाउडर आपके टोटल कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को कम करने की एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसके साथ ही यह ब्लड प्रेशर को भी कम करती है। दोस्तों, अर्जुन की छाल और दालचीनी का काढ़ा नो डाउट आपके लिए रामबाण से कम नहीं है।
दोस्तों, अब जानते हैं कि इसे आपको कैसे लेना है। आपको एक बड़ा गिलास पानी लेना है और इसमें एक छोटी चम्मच, पूरी चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर डालना है और इसी चम्मच का आधे से थोड़ा कम दालचीनी का पाउडर आपको इसमें डालना है और फिर इसे आपको अच्छे से मिक्स करके इसे तब तक उबालना है जब तक ये आधा ना रह जाए। अब इसको आपको खाली पेट एक दिन छोड़कर पीना है और फिर कुछ समय बाद इसे आपको एक हफ्ते तक आपसे रोक देना है और फिर से आपने एक हफ्ते बाद इसको एक दिन स्टार्ट करके फिर से पीना है। दोस्तों, अब जानते हैं कि इस रेमेडी को यूज करने से पहले कुछ सावधानियाँ। दोस्तों, जो डायबिटीज़ या हाई ब्लड प्रेशर की मेडिसिन ले रहे हैं उन्हें जहां से उनका ट्रीटमेंट चल रहा है उन डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, क्योंकि अर्जुन और दालचीनी आपके शुगर को और बीपी को भी कम कर सकता है, जो आपके लिए एक इमरजेंसी कंडीशन भी हो सकती है। इसलिए इस रेमेडी का यूज करने से पहले एहतियात ज़रूर बरतें। दूसरा दोस्तों, ज़्यादा दालचीनी आपके लीवर को डैमेज भी कर सकती है, इसलिए मैंने आपको बताया है कि कैसे आपको एक दिन से छोड़कर पीना है और फिर कुछ गैप रखकर पीना है, जिससे आपकी बॉडी को अनवांटेड हार्म ना पहुंचे। तीसरा, प्रेग्नेंट लेडीज़ और दूध पिलाने वाली लेडीज़ अपनी गायनिकोलॉजिस्ट से ज़रूर पूछें कि क्या ये उनके लिए सेफ़ है, ताकि आपको और आपके बच्चे को कोई भी दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं इस वीडियो से आपको काफ़ी नॉलेज बढ़ी होगी। तो आज इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त और मिलते हैं अगली ऐसी नई हेल्थ वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।